हेलो फ्रेंड्स, आज मैं इस Red Poha से एनर्जेटिक नाश्ता बनाने वाली हूँ। एक plate red mix veg poha खाने के बाद आप पूरे दिन एनर्जेटिक फील कर सकते हैं। दो कप मैं Red Poha ली हूँ, ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। तो पहले इसे अच्छे से वॉश कर लेती हूँ, उसके बाद इसे डिश बनाना शुरू करूँगी। तो पानी डालकर अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लें और सारा पानी ड्रेन आउट कर दें और इसे सॉफ्ट होने तक छोड़ देना है। पोहा ना अक्सर मैं नाश्ते में बनाती हूँ क्योंकि इसे बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है और हेल्दी भी है साथ ही। और ये Red Poha जब से मार्केट में आया तब से मैं इसी पोहे से बनाती हूँ रेसिपी। सारा पानी ड्रेन आउट कर दी हूँ, पानी इसमें डालकर छोड़ना नहीं है, बस एक बार वॉश कर लेना है। अब इसमें डाल रही हूँ नमक स्वाद अनुसार पोहे के हिसाब से, साथ ही इसमें एक चम्मच शुगर और एक चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर। सभी को अच्छी तरह से पोहे में मिक्स कर देना है और इसे कुछ देर के लिए छोड़ देना है, तब तक ये पोहा भी सॉफ्ट हो जाएगा। इस पोहे को बनाने के लिए मैं ढेर सारी सब्जियों का इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो जब तक ये सॉफ्ट हो रहा तब तक चलते हैं। जिन जिन सब्जियों का इस्तेमाल करूँगी उसे सब काट कर रख लेती हूँ। तो यहाँ मैं बीन्स का इस्तेमाल कर रही हूँ और सारी सब्जियों को ना बारीक चॉप करना है ताकि पोहा के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो पहले सारी सब्जियों को अच्छे से धो ली हूँ, उसके बाद इसे काटना शुरू की हूँ। आप ज़रूरत के हिसाब से सब्जियों की क्वांटिटी बढ़ा घटा सकते हैं। इस रेसिपी को सुबह या शाम के नाश्ते में बनाएं। अगर आप वज़न घटाना चाहते हैं तो पोहा वज़न घटाने में आपका पूरा मदद कर सकता है, क्योंकि पोहा को यदि सही मात्रा में खाया जाए ना तो ये लंबे समय तक भूख लगने नहीं देता है और आपको एक्टिव रखता है। इससे आप ओवर ईटिंग से बच सकते हैं। तो यहाँ मैं ढेर सारी सब्जियों को बारीक चॉप करके रख ली हूँ, साथ ही मटर भी रखी हूँ। आप सिर्फ प्याज के साथ भी पोहे को बना सकते हैं, लेकिन यदि आपके पास सब्जी अवेलेबल है तो सब्जी के साथ ही बनाएं। सबसे पहले मैं एक कप मूंगफली को रोस्ट कर ले रही हूँ। तो यहाँ मैं ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। मैं इस पोहे को हेल्दी बनाना चाहती हूँ, इसलिए इसमें तेल अभी नहीं डाली हूँ। बिना तेल का भी आप मूंगफली को अच्छी तरह से रोस्ट कर सकते हैं। लो टू मीडियम फ्लेम में रखकर बीच-बीच में चलाते हुए मूंगफली को रोस्ट अच्छी तरह से कर ली हूँ और इसे पाँच से सात मिनट लगा रोस्ट करने में। तो अब इसे निकाल लेती हूँ। सेम कढ़ाई में डालूंगी दो चम्मच तेल। तेल को अच्छी तरह से गर्म कर लूँगी। तेल के गर्म होते ही इसमें डालना है एक चम्मच राई।
और साथ ही हाफ़ चम्मच जीरा भी ऐड कर रही हूँ। हरी मिर्च को भी इसी टाइम में ऐड कर देना है। साथ ही ढेर सारा करी लीव्स भी। पोहे में तड़का बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इससे स्वाद बढ़ जाता है पोहे का। मिक्स कर लेना है सभी को। जीरा और राई के लाल होते ही इसमें अब सब्ज़ियाँ भी ऐड करना शुरू कर दूँगी। तो एक एक करके सब्ज़ी ऐड करूँगी। जिन सब्जियों को ज़्यादा टाइम लगेगा पकने में, उसे सबसे पहले ऐड करना है। सबसे पहले बीन्स ऐड की हूँ और एक मिनट तक इसे मिक्स करते हुए लो टू मीडियम फ्लेम में पका लेना है। एक मिनट के बाद दूसरी सब्ज़ी ऐड करूँगी। तो यहाँ मैं फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे डालने के बाद भी कुछ मिनटों के लिए मिक्स करते हुए पका लेना है। सेम प्रोसेस ऐसी ही लगातार चलता रहेगा जब तक सारी सब्ज़ियाँ कढ़ाई में डाल ना दूँ। तो इसके बाद अब मैं डाल रही हूँ प्याज। पोहा की रेसिपी मैं पहले भी आप सभी के साथ शेयर की हूँ, लेकिन इस बार मैं रेड पोहे का इस्तेमाल कर रही हूँ। मनपसंद सब्जियों के साथ जब पोहे को बनाएँगे ना तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगा, साथ ही बच्चों को भी बहुत अच्छा लगेगा। यदि बच्चों को पसंद है स्वीट कॉर्न तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। सारी सब्जियों को भून लेने के बाद लास्ट में डालना है ये स्वीट पेपर, क्योंकि इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो तीनों कलर के मेरे पास था तो मैंने तीनों का इस्तेमाल कर ली हूँ। ये कलरफुल सब्ज़ी है ना, देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। मिक्स होते ही अब इसमें डालूँगी हल्दी पाउडर। तो हाफ़ चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर रही हूँ। नमक ध्यान से डालेंगे क्योंकि पोहा में भी नमक ऐड की हूँ तो सब्ज़ी में जितना नमक की ज़रूरत है उतना ही डालें। और हल्दी और नमक को अच्छे से सब्जियों में मिक्स करने के बाद इसे कवर करके पकाएँगे एटलीस्ट दो मिनट के लिए। तो कवर कर देंगे और गैस का फ्लेम कर देंगे लो पे। दो मिनट हो चुका है, कवर हटा लेते हैं। तो सब्ज़ी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है। तो इस टाइम पे डाल देंगे ये जो पोहा रखे थे भिगो के, वो पोहा को ऐड कर देना है। उसके साथ ही रोस्टेड मूंगफली और फ्रेश हरे धनिए के पत्ते ऐड करना है। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम लो पे रखेंगे। लाल पोहा नाम से ही लग रहा होगा, लाल चावल से ये बनता है। और लाल चावल के बेनिफिट तो आप सभी को मालूम ही है। तो अब जब भी मन करे वेजिटेबल मिक्स पोहा खाने का तो इसी लाल पोहा का ही इस्तेमाल करें। तो लीजिए vegetable mix red poha recipe बिल्कुल रेडी है खाने के लिए तैयार। तो इसे आप चाहे तो ब्रेकफास्ट में बनाएँ, चाहे शाम के स्नैक्स में।
चाय के साथ ज़बरदस्त लगता है। तो अब इसकी प्लेटिंग कर लेती हूँ। आप चाहे तो इसमें लेमन भी डाल सकते हैं लास्ट में। जब इस तरह सर्व कर लेते हैं ना तो लास्ट में डालेंगे मूंगफली और ये मिक्सचर, या फिर इसकी जगह सेब भी डाल सकते हैं। पोहे के स्वाद को बढ़ा देता है। मेरी ये रेसिपी आप सभी को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो इसे टेस्ट करके देखिए, बहुत ही अच्छा बना है। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखें।